साथियों नमस्कार, Jai Shree Ram, Jai Balaji ki. आज की क्लास में हम एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करेंगे concerning the Prevention of Corruption Act. साथियों, जिस फैसले को मैं डिस्कस करूंगा उसमें कई बिंदु जो है डिसाइडेड है, पर जो मैंने क्रक्स निकाला है उसके हिसाब से हमें सबसे पहले अपनी कॉपी में तीन बातें जो है लिखनी है। यदि किसी व्यक्ति को section 13(1)(d Prevention of Corruption Act के आरोप से बरी किया जाता है तो क्या उसके बावजूद भी मियर एक्सेप्टेंस के बेसिस पे या प्रिजम्पशन थ्योरी जो कि section 20 Prevention of Corruption Act में इम्पोज की गई है उसके आधार पर क्या उसे सेक्शन 7 में कन्वर्ट किया जा सकता है? ये है fundamental question to be determined. यहाँ पर कोर्ट ने जो है डिटरमिन कर दिया है, पर हमें इसको लिखते हुए चलना है। दूसरी बात, प्रोसिक्यूशन का दायित्व क्या है? Section 20 Prevention of Corruption Act के तहत अगर प्रिजम्पशन ड्रॉ हो भी जाता है तो क्या उसके बावजूद भी ऑफेंस को बियॉन्ड रीजनेबल डाउट प्रूव करना होगा? और नंबर 3, गाइडलाइंस क्या है इसको लेके, ये सब जो है डिस्कस किया गया है by the honourable Orissa High Court in a recent judgment. सबसे पहले हम जजमेंट का जो है नाम नोट करते हैं। जजमेंट का नाम है रेबाती बनाम स्टेट ऑफ उड़ीसा। जजमेंट है 5 फरवरी 2024 का और बेंच है एट कटक, उनके द्वारा ये फैसला जो है पारित किया गया। साथियों, इस मामले में सेक्शन 374 सब क्लॉज 2 सीआरपीसी के तहत एक अपील जो है दाखिल की गई, जिसमें जो कन्विक्शन था under Prevention of Corruption Act उसको जो है चैलेंज किया गया। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह थी कि accused को जो है चार्जशीट किया गया under section 7 and 13(1)(d of the Prevention of Corruption Act. 13(1)(d के अपराध से उसे बरी कर दिया गया, परंतु उसके बावजूद भी section 7 Prevention of Corruption Act के तहत जो है उसे कन्विक्ट किया गया। साथियों, बेसिक केस क्या है प्रोसिक्यूशन का कि जो accused है ये बेसिकली एक सब इंस्पेक्टर है एक्साइज डिपार्टमेंट में। इसने जो है एक रेड करी 17 सितंबर 1997 को। ultimately इसने परिवादी को बुलाया, ऐसा परिवादी का कहना है, और इसने कहा मैं केस को जो है क्लोज कर दूंगा पर मैं इसके लिए 500 रुपये लूँगा। बात जो है तय हुई 200 रुपये के अंदर। इसने जो है रिपोर्ट दर्ज कर दी और ultimately demand वेरिफिकेशन के बाद एफआईआर को जो है लॉन्च किया गया। उसके बाद ट्रैप प्रोसीडिंग्स को जो है अरेंज किया गया और accused और परिवादी के बीच क्या बातचीत हो रही है इसको सुनने के लिए मिस्टर मोहंती को भी जो है यहाँ पर अरेंज किया गया एज द विटनेस। साथियों, यहाँ पर जो बेसिक केस है प्रोसिक्यूशन का वो ये है कि जब accused के द्वारा डिमांड की जा रही थी तो साक्ष्य संकलित करने के लिए जो परिवादी है उसने एज पर प्रोटोकॉल जो है प्रोसीड किया। उसके बाद मनी जो है उसने हैंडओवर किया accused को। जब ये सारा ट्रांजिशन हुआ तो accused को रंगे हाथों जो है पकड़ा गया।
अल्टीमेटली कंसर्न जो accused है उसके हाथ धुलाए गए और जो कंसर्न धोवण था, जिसको हम कहते हैं द कंसर्न सॉल्यूशन, इसका रंग भी जो है पिंक आ गया और अल्टीमेटली accused को जो है चार्जशीट किया गया और डिपार्टमेंट से सैंक्शन को जो है ऑब्टेन किया गया। साथियों, इस मामले में जब केस चला तो कोर्ट ने कंसर्न accused को section 13 sub clause 1 sub clause D prevention of corruption act से तो बरी कर दिया, पर सेक्शन 7 में जो है उसे कन्वर्ट कर दिया। साथियों, कोर्ट का ये मानना यह है कि जो भी लीगल प्रिजम्पशन है सेक्शन 20 का, उसको जो है accused रिव्यूट नहीं कर पाया, जिस कारण सफिशिएंट ग्राउंड है to convict the accused under section 7 of the prevention of corruption act. साथियों, फिर ये मामला जो है हाई कोर्ट में गया। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण तर्क ये रखा गया कि अगर किसी व्यक्ति को section 7 prevention of corruption act में कन्वर्ट करना है तो वहाँ पर डिमांड एंड एक्सेप्टेंस दोनों ही साबित करनी होगी। अगर 13(1)(d से एक्विट कर रहे हैं तो वहाँ पर प्रोसिक्यूशन किसी भी रूप में सेक्शन 7 पीसी एक्ट की हद तक प्रमाणित नहीं माना जा सकता और ना ही उस सिनेरियो में accused को section 7 prevention of corruption act के तहत कन्वर्ट किया जा सकता है। दूसरा इनका तर्क यह था कि प्रिजम्पशन ड्रॉ करने के लिए स्ट्रॉन्ग एविडेंस फाइल पे चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण बात, प्रोसिक्यूशन को ही केस बियॉन्ड रीजनेबल डाउट साबित करना है। जब prosecution case beyond reasonable doubt साबित करेगा तभी प्रिजम्पशन जो है सेक्शन 20 का ड्रॉ होगा, अदरवाइज प्रिजम्पशन जो है वो ड्रॉ नहीं होगा। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, जजमेंट है के सनाथनामा का, इसके अलावा जजमेंट है नीरज दत्ता का, इसको रिलाई किया गया। इसके साथ साथ वी वेंकटा सुब्बा राव का जजमेंट है, उसको भी रिलाई किया गया। इन तीनों ही जजमेंट्स में ये स्पेसिफिक किया गया है कि यदि accused को कन्विक्ट करना है प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत तो वहाँ पर डिमांड को जो है साबित करना होगा। अब साथियों, कई बार दिमाग में जो है क्वेश्चन आता है कि डिमांड को साबित कैसे करें, क्योंकि कह देना एक अलग चीज़ है और प्रैक्टिकल सॉल्यूशन क्या होगा इन चीज़ों का। साथियों, आपको मैंने हमेशा ही कहा है कि जो भी डिमांड है वो कॉरोबरेट होती है चार तरीके से। सबसे पहली बात, इनिशियल रिपोर्ट क्या है। नंबर टू, अगर 164 सीआरपीसी के बयान रिकॉर्ड किए गए हैं परिवादी के तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तीसरी बात, 161 सीआरपीसी के बयान और जो कॉरोबरेटिंग एविडेंस फाइल पे आई है वो, और चौथी बात इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस। अगर एविडेंस में तालमेल नहीं बैठेगा, एविडेंस में जो है वेरिएशंस हैं, तो वहाँ पर डिमांड जो है वो डाउटफुल हो जाती है। साथियों, क्रिमिनल लॉ का एक बेसिक प्रिंसिपल है, कोई भी चीज़ जो है वो डाउटफुल नहीं होनी चाहिए। पर मैं अधिकांशतः देखता हूँ कई मजिस्ट्रेट जो है जल्दबाजी करते हैं और कानून की जो बेसिक प्रिंसिपल है उसको अवॉइड कर देते हैं, जिसमें ये स्पष्ट है कि डिमांड जब तक स्पष्ट नहीं है तब तक वो प्रोसिक्यूशन का बेसिस नहीं हो सकती, इस प्रिंसिपल तक को भी अवॉइड किया जाता है। जबकि यहाँ पर कोर्ट को ये देखना चाहिए कि जो रिपोर्ट हुई है वो कब हुई है, फर्स्ट बार डिमांड कब हुई है, मल्टीपल डिमांड कब हुई, उसके बाद आखिरी बार डिमांड कब हुई, आखिरी बार डिमांड जब हुई उससे जब रिपोर्ट हुई है तो उस समय जो accused है उसका क्या ओवर रेट था, डिले कितना है रिपोर्ट करने में, ये सब गाइडिंग और इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, पर इन्हें अक्सर जो है अवॉइड किया जाता है। पर जब ये फैसले हाई कोर्ट से होते हैं या सुप्रीम कोर्ट से होते हैं, हालांकि accused बरी होते हैं, पर लंबे टाइम तक accused का जो एक मूल्यवान समय है वो ख़राब होता है, जो हायर कोर्ट्स हैं उनका जो मूल्यवान समय है वो भी ज़ाया होता है। तो कम से कम मेरी अपेक्षा है कंसर्न एडवोकेट से भी कि जब केस को प्लीड कर रहे हैं तो ये प्रॉपर देख लें कि demand है या नहीं है। इसके अलावा निवेदन है जजेस से भी अगर वो वीडियो सुन रहे हैं कि कम से कम जो गाइडिंग प्रिंसिपल है उनको प्रॉपर आप अप्रिशिएट करें। हम जानते हैं कि हम किसी का बुरा नहीं करना चाहते हैं कि, परंतु कई बार ऐसा हो जाता है कि हम गलती कर बैठते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है उसको नहीं देखना पसंद करते हैं, जल्दबाजी में फैसले करते हैं और ये मान लेते हैं कि जांच सही हुई है, जबकि एजेंसी कई बार जांच सही नहीं करती है, सही फंडामेंटल फैक्ट्स को कलेक्ट नहीं करती है, घटना का मोटिव कुछ और होता है, कुछ और बताकर accused को जो है वो चार्जशीट किया जाता है। जब ट्रायल में फैक्ट्स सामने आते हैं तब वो चार्जशीट भी डाउटफुल दिखाई देने लगती है। तो कुल मिला के मेरा आग्रह यह है कि जो भी फैक्ट संकलित किए जा रहे हैं, अगर उससे भिन्न फैक्ट जो है फाइल पे आ रहे हैं और पुलिस की इन्वेस्टिगेशन जो है वो डाउटफुल होती है तो एक्विटल वहाँ पर करना चाहिए, ये मेरी प्रार्थना है। साथियों, यहाँ पर स्टेट ने जो है इसका अपोज किया। उनका कहना है कि भले ही सेक्शन 13(1)(d से बरी कर दिया गया है, परंतु सेक्शन 7 की हद तक जो एविडेंस है उसको किसी भी हद तक खंडित नहीं कर पाया accused, जिस कारण जो कन्विक्शन है वो बेस्ट है। साथियों, कोर्ट ने यहाँ पर सारे फैक्ट्स और सर्कमस्टेंसेस को एनालिसिस किया। तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो है निकल गया है। सबसे पहली बात, जो कंसर्न कंप्लेनेंट है उसकी डेथ हो चुकी है और ये डेथ हुई है बिफोर एग्जामिनेशन ऑफ हिम। दूसरी बात है कि जो शेडो विटनेस था या ऐसा विटनेस जो साथ साथ चल रहा है परिवादी के, जिसको एंटायर ट्रांजेक्शन देखना है, वो किसी भी रूप में कॉरोबरेट नहीं कर रहा है। कुछ विटनेस के पार्ट ऐसे हैं कि अगर उनको इन टोटो देखा जाए तो ऐसा लगता है कि जो कनेक्टिंग एविडेंस है वो मिस हो जाती है। तो कोर्ट ने कहा कि सारे एविडेंस जो है हियर से हैं, परंतु जो मेन एविडेंसेस हैं उसमें जो परिवादी है वो तो एक्सपायर हो चुका है और जो सपोर्टिंग एविडेंस है, जो शेडो विटनेस है, वो कॉरोबरेट नहीं कर रहा है। तो कोर्ट ने कहा कि demand को जो है वो साबित करना पड़ेगा प्रोसिक्यूशन को। अगर demand जो है वो साबित नहीं कर पाता है प्रोसिक्यूशन तो वहाँ किसी भी रूप में accused को जो है कन्विक्ट नहीं किया जा सकता, जिसके लिए पैरा नंबर 8 जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी जो है आप नोट कर लीजिए। A careful reading of evidence on record in the form of evidence of all the three witnesses, it is not found as to what occurred between the complainant and the appellant. And apart from that कि जो अकम्पनिंग विटनेस है, जिसका कहना यह है कि मैंने इनके बीच का कॉन्वर्सेशन को जो है देखा और सुना, पर जब इसके बयान जो है रिकॉर्ड हुए तो कोई भी कॉन्फिडेंस जो है ये रिपोज ही नहीं कर पाया, क्योंकि उसने ये कहा है अपने बयानों में, the concerned accompanying witness who was supposed to overhear the conversation between the complainant and the concerned accused and to see the transaction of bribe has only stated that he and the complainant proceeded to the quarter of accused appellant. The complainant entered into the premises of the appellant accused. He stood on the other side of the road near a cabin and saw the complainant knocking the door. An accused came outside and they talked among themselves. It is a specific evidence that complainant was taking the accused with his back towards him, and it is therefore very clear that the person who could have seen the transaction between the appellant and the complainant neither able to see the transaction nor overhear the conversation between them.
जिस कारण प्रोसिक्यूशन की जो स्टोरी है वो अपने आप में ही डाउटफुल हो जाती है। अगर अकम्पनी विटनेस जो है साथ में गया है पर वो बाहर खड़ा हो रहता है, एग्जैक्टली क्या हुआ है परिवादी और अक्यूज के बीच में ना वो देख पा रहा है ना सुन पा रहा है। या कई बार ऐसा भी होता है कि परिवादी कोई वर्जन दे रहा है, उससे अलग वर्जन जो है ये कंसर्न विटनेस दे रहा है, या कई बार ऐसा भी होता है कि ये विटनेस बहुत दूर खड़ा हो गया तो एग्जैक्टली हुआ क्या है ना से देखा ना सुना, तो उस सिनेरियो में demand को कॉरोबरेट जो है वो नहीं माना जा सकता। साथियों, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कंसर्न रिमेनिंग विटनेसेस हैं, ये विटनेसेस हैं रिकवरी के, बट demand को जो है स्टैब्लिश करना पड़ेगा by the prosecution beyond the reasonable doubt, and demand and acceptance of bribe is sine qua non to be proved as observed by Honourable Supreme Court in case of K Sanathanamma बनाम स्टेट ऑफ तेलंगाना, जिसका साइटेशन है ई I R 2022 S C page 1134। In the similar case where judgment of conviction has been set aside by the Honorable Supreme Court, and even though the judgment of P. Satyanarayan versus District Inspector of Police, State of Andhra Pradesh, जिसका साइटेशन है 2015 volume 10 S C C page 152 has been relied. सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि the proof of demand and acceptance is sine qua non. अगर demand प्रूव नहीं है then mere acceptance of amount can not be a ground to charge and even to convict the accused under section 7 और 13(1)(d of the Prevention of Corruption Act. और सेम व्यू जो है सुप्रीम कोर्ट ने रिट्रीव किया है नीरज सत्ता के मामले में। हालांकि कोर्ट ने कहा है कि डायरेक्ट एविडेंस हो या आवश्यक नहीं है, पर जो भी एविडेंस फाइल पर है उसके सिनेरियो में demand और एक्सेप्टेंस साबित हो जानी चाहिए। अगर demand और एक्सेप्टेंस जो है साबित नहीं हुई है तो वहाँ पर किसी भी रूप में प्रोसिक्यूशन जो है बियॉन्ड रीजनेबल डाउट साबित हुआ हो ये नहीं माना जा सकता। बट एक्सेप्टेंस का मतलब नहीं कि केस प्रूव हो गया, acceptance must be accompanied with demand. अगर demand नहीं है, मियर एक्सेप्टेंस है, the accused could not be convicted. तो सबसे प्राइम फैक्टर क्या है demand, और उसके साथ साथ कॉरपोरेटिंग फैक्टर है एक्सेप्टेंस। अगर दोनों ही फैक्टर प्रूव हो तो वेल एंड गुड, पर अगर एक्सेप्टेंस प्रूव है demand प्रूव नहीं है तो वहाँ पर accused को जो है वो कन्विक्ट नहीं किया जाता। और जब तक किसी भी रूप में केस बियॉन्ड डाउट प्रूव नहीं होगा तब तक किसी भी रूप में section 20 Prevention of Corruption Act का प्रिजम्पशन जो है ड्रॉ नहीं किया जाएगा। कोर्ट ने क्या स्पेसिफिक किया नीरज सत्ता के मामले में, as far as section 7 is concern on proof of fact in issue section 20 of PC Act comes into motion, but the mandate come into motion when the illegal gratification means demand and acceptance are proved. If demand is not proved, in that scenario presumption could not be drawn. तो कोर्ट ने कहा कि जो ये प्रोविजंस हैं ये मैंडेटरी हैं और इनसे स्लाइट डेविएशन या वेरिएशन जो है परमिसेबल नहीं है। तो कोर्ट ने कहा जो भी फैक्ट एंड सर्कमस्टेंसेस फाइल पर है जिसके सिनेरियो में जो फैक्ट है कि परिवादी जो है एग्जामिन नहीं हुआ है और अकम्पनी विटनेस जो है कॉरोबरेट नहीं करता है और पी डब्ल्यू टू और थ्री जो है मियर रिकवरी के एविडेंस है। तो बेसिक प्रिंसिपल क्या है कि मियर रिकवरी से केस प्रूव नहीं होता है जब तक कि demand प्रूव ना हो जाए। Demand को प्रूव दो व्यक्ति कर सकते थे। सबसे पहली बात परिवादी पर उसकी मृत्यु हो चुकी है बयान रिकॉर्ड होने से पहले, और दूसरी बात है अकम्पनी विटनेस पर यह भी जो है सपोर्ट नहीं कर रहा है और इसके बयान जो है विरोधाभासी है। तो कोर्ट ने कहा कि इस सिनेरियो में सेक्शन 20 पीसी एक्ट का प्रिजम्पशन जो है ड्रॉ नहीं कर सकते। तो कोर्ट ने कहा कि जहां demand प्रूव नहीं है तो उस सिनेरियो में सेक्शन 7 के तहत भी accused को जो है वो कन्विक्ट नहीं किया जा सकता। ऑफेंस कितना भी ग्रेव हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बट ऑफेंस प्रूव होना चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स हैं। तो कोर्ट ने अपील को अलाउ करते हुए जो इम्प्यून्ड जजमेंट था कन्विक्शन का, उसको जो है सेट असाइड कर दिया। तो साथियों, ये जजमेंट जो है हमें सिखाता है पांच बातें। सबसे पहली बात, demand और एक्सेप्टेंस जो है वो साइन क्वा नॉन है to prosecute a person under the Prevention of Corruption Act. दूसरी बात, अगर एक्सेप्टेंस भी है, demand प्रूव नहीं है तो accused को कन्विक्ट नहीं कर सकते। तीसरी बात है, प्रिजम्पशन सेक्शन 20 पीसी एक्ट का तभी ड्रॉ होगा कि जब डायरेक्ट एविडेंस फाइल पर है और एविडेंस के तहत जो है केस को प्रमाणित कर दिया गया है, मीन्स बियॉन्ड रीजनेबल डाउट जो है प्रूव कर दिया गया है। चौथी इंपॉर्टेंट बात कि यदि accused को कन्विक्ट किया जा रहा है तो सबसे पहले जो कंप्लेनेंट है उसका पोजीशन क्या है और उसके साथ साथ अकम्पनिंग एविडेंस जो है उनका क्या कहना है demand को लेकर। अगर बयानों में इनके विरोधाभास आ रहा है और जो प्रोसिक्यूशन की स्टोरी है उससे मिसमैच करते हैं तो उसका फ़ायदा मिल जाएगा। और पांचवी इंपॉर्टेंट बात कि जो भी इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस है और इसके साथ साथ जो भी ऑकुलर एविडेंस है इसमें मिसमैच नहीं होना चाहिए, क्योंकि महेश पीएस बनाम स्टेट ऑफ कर्नाटका का एक basic Judgment है कर्नाटका हाईकोर्ट का, जिसमें यह स्पष्ट किया गया है कि अगर ट्रांसक्रिप्शन में और जो स्टोरी प्रोसिक्यूशन की उसमें मिसमैच होगा तो डेफिनेटली उसका फ़ायदा जो है वो accused को मिलेगा ही मिलेगा। तो कुल मिला के साथियों कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु हैं, जब भी आप फाइट कर रहे हैं तो इन बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए चलें, इन बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए आप जो है आर्ग्यू करें। फैसला कुछ भी हो बात की बात है, बट हमें हमारी तैयारी जो है वो पूरी करनी है ताकि हमें कोई ट्रबलसम इशू जो है वो फेस नहीं करने पड़े। तो साथियों उम्मीद करता हूँ कि टॉपिक आपको जो है अच्छा लगा होगा, इसने आपको एनलाइटन और बूस्टअप किया होगा और आपके सारे कन्फ्यूजन जो है उसको दूर करने में ये काफ़ी सहायक है। जो मैंने पॉइंट डिस्कस किए खासकर उस हद तक ये सारे के सारे सिनेरियोज को जो है वो कवर करता है। तो साथियों जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।